राजस्थान के गाउं में एक बुढधी औरत रहा करती थी जिसके दो जवान बेटे थे बुढधी अम्मा की तबियत खराब थी लेकिन वो फिर भी घर में बुनाई करके घर का खर्च चलाया करती दोनों बेटे काम की तलाश में दूर दूर तक जाते लेकिन उन्हें कभी कोई काम नहीं मिलता एक दिन बुढधी अम्मा की तबियत बहुत खराब हो गई और उन्होंने बिस्तर पकड़ लिया कुछ दिनों बाद वो बुढधी अम्मा नहीं रही और अब दोनों बेटे बेसहारा हो गए अम्मा की तेरवी पर उनकी बेहन बच्चों से मिलने आई दीदी क्यों छोड़ गई हम सबको ए भगवान मेरी दीदी को क्यों बुला लिया अपने पास मौसी को अपनी बेहन की बात याद आई और उन्होंने अपने जोले में से दो छोटे बकसे निकाले और दोनों को एक-एक बकसा दे दिया ये बकसे मुझे तुम्हारी मा ने दिये थे और ये भी कहा था कि ये तुम्हें उसके मरने के बाद ही मिलने चाहिए क्या है इन में? क्या है ये तो पता नहीं बस दीदी इतना बोल गई कि तुम इसे अकेले मत खोलना ठीक है मौसी अब मैं चलती हूँ घर पर बच्चे अकेले हैं और उनके पापा भी काम के सिलसले में बाहर है तो मुझे जाना होगा लेकिन तुम दोनों फिक्र मत करो मैं आती रहूंगी आखिर तुम्हारी मा के बाद अब मैं ही तुम दोनों का सहारा हूँ देदे मौसी अपना रोना रोकर वहां से चली गई और फिर आकाश और विकास दे अपना अपना डिब्बा खोला डिब्बों के अंदर एक चित्थी थी जिस पर लिखा था इन जादूई मोतियों को लो और पूरब की ओर जाओ तुम्हे वहां तुम्हारी तकदीर मिलेगी जहां ये मोती तुम्हारे हाथों से गिरे वो जमीन तुम्हारी होगी मेहनत करो और अपना जीवन सुखी बनाओ तुम्हारी मा भैया ये क्या है? पता नहीं लेकिन मा ने लिखा है कि हमें जाना चाहिए दोनों भाई गाओं छोड पूरब की दिशा में निकल पड़े दोनों ने जंगल पार किया नदी पार की और अब दोनों एक बहुत ही उपजाओ जमीन के पास पहुँचे और विकास के हाथ से मोती जमीन पर जागिरा और तुरंथी एक बहुत बड़े जमीन के टुकडे के आसपास पत्थरों की दीवार बन गई विकास ये देख बहुत खुश हुआ अरे वाह ये जमीन मेरी है इतनी उपजाओ मेरे तो भाग यही खुल गए बढ़ाई हो भाईया आपको बहुत बहुत बढ़ाई हो शुक्रिया छोटे मा ने तुम्हारे लिए भी कुछ अच्छा ही सोचा होगा हाँ भाईया मैं अपना सफर जारी रखता हूँ आकाश ने अपना सफर जारी रखा वो दिन रात चलता रहा चल चल के उसके पैरों में छाले आ चुके थे जब उसके पैरों ने उसका साथ छोड़ दिया तो वो रोने लगा मा, क्या तुमने मेरी तकदीर में योही धूप और भुकमरी लिखी है भाईया को तो उनकी उपजाव समीन मिल गई क्या मेरे लिए आपके पास्ट कुछ नहीं है आकाश की हिम्मत जवाब दे रही थी लेकिन उसने धीरच नहीं खोया और वो चलता रहा आकाश को और कई दिन सफर करना पड़ा कई रेगिस्तान पार कर वो एक पहाड पर पहुँचा आकाश नहर से पानी पीने जुका और तभी उसका मोती वहां गिर गया और तुरंथ ही पहाड के चारों ओर पत्थरों की दिवार बन गई आकाश ये देख दंग रह गया वो सोच भी नहीं सकता था कि कभी उसके पास इतनी बड़ी जमीन होगी धन्यवाद मा इतनी अच्ची जमीन मैं सपने में भी नहीं सोच सकता था धन्यवाद मा आकाश ने वहाँ खोदना शुरू किया वहाँ जमीन के भीतर जगा जगा सोना था ये सब देख आकाश दंग रह गया उसे अपनी आखों पर यकीन नहीं हो रहा था अपनी जमीन से मिले हुए कुछ सोने को लेकर आकाश मंडी पहुचा जहां उससे उसका भाई विकास मिला भाई तुम यहाँ? हाँ भाईया वो मोती लेकर मैं काफी दिनों तक भूका प्यासा चलता रहा मैंने कई रेगिस्तान पार किये और फिर मैं एक पहाड़ी पे जा पहुचा जहां मेरा मोती गिर गया और वो सारा पहाड मेरा हो गया मैंने जब उस पहाड में खुदाई की तो मुझे हर जग़ सिर्फ सोना ही मिला सोना? अरे बापरे इसलिए कहते हैं छोटे कि देर आये दुरुस्ताय तुम्हे अपनी जमीन काफी कश्ट के बाद मिली लेकिन वो तुम्हारे लिए सोना ही साबित होई हाँ भया और मा के आशिर्वात के साथ ही मैं ये सब कर पाया धन्यवाद मा दोनों भाई बहुत खुश थे और एक बार फिर दोनों भाई साथ रहने लगे अब दोनों का जीवन सुख में हो गया था इसलिए कहते हैं कि सबर का फल मीठा होता है दीन दयाल नाम का एक बुढ़ा किसान था दीन दयाल बुढ़ा होने के बावजूद खेत में दिन भर मेहनत करता कभी कभी दीन दयाल की मदद उसकी पतनी बर्खा किया करती दीन दयाल के दो जवान बेटे थे भुवल और दवल दोनों सिर्फ खाना खाने के वक्त दिखाई देते बेटा भुवल अब मैं बुढ़ा हो गया हूँ मुझसे खेत का काम नहीं होता क्यों न तुम मेरी मदद कर दो बाबा मुझे दिन भर खेत में पसीना बहाने का कोई शौक नहीं आप धवल से कहिए वो आपकी मदद करेगा भाईया अगर आपको काम नहीं करना तो सीधे मना कर दीजे सब मुझ पे क्यूं लाद देते हो मैंने कहा तुझ पे कुछ लादा अभी तो आपने बाबा को मुझे खेत में काम करने के लिए जाने को कहा तो क्या हुआ तू भी मना कर दे ना वो तो मैं करूंगा ही पर आप ऐसा मत किया करो चुब बैठो तोनो जब देखो लड़ते रहते हो तुम दोनों को तो सिर्फ मौका चाहिए जगरने का दोनों भाई शान्त होके खाना खाने लगे और दीन दयाल और उसकी पत्नी निराश हो गए भुवल और धवल खाना खाके निकल गए अब तुम ही बताओ भागयवान मैं क्या करूं आप इने ने बिगार दिया है मैं न कहती थी कि इन्हें बच्पन से ही कामकाच सिखाई है अगर मेरी बात सुनी होती तो आज ऐसा नहीं होता हाँ, मुझसे बहुत बढ़ी गल्टी हो गई अब जब तक बन पड़ेगा हम इन्हें पाल लेंगे फिर तो ये अपनी रोटी खोद ही ढून लेंगे शायद दीन दयाल और उसकी पतनी अपने दोनों बेटों को लेकर निराश थे अगले दिन सुबह दीन दयाल खेत के लिए निकल गया और फिर बर्खा अपने बेटों के पास गई मा की जली कटी का भूवल और धवल पे कोई असर नहीं हो रहा था दिन बीटते गए और दीन दयाल की तबियत खेत में काम करकर के खराब होने लगी वो फिर भी दिन में खेत में काम करता और शाम होते ही खासते खासते घर लोटता में वे अपने तबियत का खैयाल रखा करो देखो तो क्या हालत बनाली है अपनी अगर तुम ही बीमार हो जाओगे तो घर कैसे चलेगा इतना काम मत करा करो बर्खा ने दीन दयाल को बिस्तर पर लिटा दिया और उसकी सेवा करने लगी इस बार दीन दयाल की तबियत बहुत खराब हो चुकी थी पर उसे सिर्फ अपने निकम्मे बेटों की चिंता सता रही थी वो सोचता अगर मुझे कुछ हो गया तो ये दोनों क्या खाएंगे इन्हें तो खेती भी करना नहीं आता मेरी तबियत तो इनके बारे में सोच सोच कर ही ज़्यादा खराब हो रही थी पता नहीं क्या होगा इन दोनों का एक दिन बिमार दीन दयाल से मिलने उसका मित्र राम कृष्ण आया ये क्या भाई तुम्हारी तो तबियत बहुत खराब है अब उमर भी हो गई है तो तबियत थोड़ी तो खराब रहेगी ना ये उमर की वज़ा से नहीं इसकी वज़ा है क्षमता से अधिक तुम्हारी मेहनत अब घर चलाना तो पड़ेगा ही ना क्यों अब भी तुम्हारे निकट्टू बेटे काम नहीं करते समझ गया तुम्हे काम करो रामकृष्ण ने दीन धयाल के कान में कुछ कहा और फिर दीन धयाल के चेहरे पे मुस्कुराहट आई फिर रामकृष्ण वहां से चला गया दीन धयाल ने अपने दोनों बेटों को बुलाया तुम दोनों हमेशा सोचते हो न कि मैं खेत में इतनी महनत क्यूं करता हूँ तो सुनो, हमारे खेत में एक बहुत बड़ा खजाना गड़ा हुआ है खजाना? खजाना? हाँ, खजाना ये मुझे मेरे पिता जी ने बताया था मैंने पूरी जिन्दगी उसे खोजने की कोशिश की पर धून नहीं सका शायद तुम दोनों को मिल जाए दीन धयाल की बातें सुनकर भूवल और धवल ने खेत खोदना शुरू किया कई दिनों तक वो दोनों खेत खोदते रहे तब भी उन्हें कुछ नहीं मिला भाईया, खजाने का कोई नाम और निशान ही नहीं है हाँ, लेकिन अब इतना खेत खोद दिया है इसका क्या करें? तब ही उनकी मा दोनों के लिए खाना लेके आई अब जब खेत खोद ही दिया है तो बीज भी बोदो कम से कम अनाज ही उख जाएंगे दोनों ने मा के हाथों से खाना खाया और फिर खेत पे बीज बोदिये फिर भारिश आई और उनके बीज को अंकुर फूटे देखते ही देखते अंकुर धान में बदल गए और अब दोनों भाई अपने खेत को देख रहे थे बहुत अच्छी दिख रही है चलो इन्हें काटते हैं दोनों भाईयों ने फसल काटना शुरू किया और सारा धान काटके उन्होंने एक व्यापारी को बेच दिया जिससे उन्होंने बहुत सारे पैसे कमा लिये दोनों भाई मिले हुए पैसे देख बहुत खुश हुए देखो हमने कितने पैसे कमाए चलो बाबा को ये दिखाते हैं हाँ भाईया हमारी मेहनत रंग लाई दोनों भाई खुशी खुशी अपने बाबा के पास पहुँचे ये देखिए हमारी कमाई बहुत अच्छे और पता है पिता जी हमने आपसे भी ज्यादा कमाया भगवान करे तुम दोनों और मेहनत करो और इससे भी ज्यादा कमाओ खुश रहो मेरे बच्चों भुवल और धवल के चले जाने के बाद बर्खा दीन दयाल के पास गई पर ये चमतकार कैसे हुआ क्या सच में हमारे खेत में ख़जाना चिपा है नहीं भागवान ये तरकीब थी रामकृष्ण की उसने कहा था सिर्फ धन की लालची मेरे निकम्मे बेटों को मेहनत के मार्क पे ला सकती है और वो बिलकुल सही था बहुत बहुत शुक्रिया रामकृष्ण भाईया का अब उनकी बदालत हमारा जीवन बदल गया और हमारे बेटे समझदार और मेहनती बन गए दीन धयाल ने ख़जाने का लालच दे कर अपने निकम्मे बेटों को मेहनत करना सिखाया और फिर भुवल और धवल मेहनत के मार्क पे ही चलने लगे इसलिए कहते हैं मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है